आज हम बात करेंगे फ्रक्टोज के बारे में, ठीक है। देखिए फ्रक्टोज होता क्या है, तो सबसे पहले फ्रक्टोज जो है एक मोनोसैचुरेट्स है। सबसे पहला पॉइंट कि फ्रक्टोज क्या होता है भाई, एक मोनोसैचुरेट्स होता है, ठीक है। अच्छा, सेकंड पॉइंट बात आती है कि भाई इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका जो फॉर्मूला होता है that is C six H twelve O six, ठीक है। अच्छा, तीसरी बात आती है कि भाई इसमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप होता है, है ना। तो इसमें अपने ध्यान में रखना है कि भाई इसमें जो होता है कीटोन फंक्शनल ग्रुप होता है, ठीक है। जबकि ग्लूकोज में क्या था हमारा, ग्लूकोज में हमारा अल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप था, ठीक है। अच्छा, फ्रक्टोज जो है एक रिड्यूसिंग शुगर है, है ना, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि फ्रक्टोज क्या है, एक मोनोसैचुरेट्स है, और जितने भी मोनोसैचुरेट्स होते हैं सारे के सारे क्या होते हैं, रिड्यूसिंग शुगर होते हैं, ठीक है। तो फ्रक्टोज के हमने चार प्रॉपर्टीज क्लियर कर ली। सबसे पहला कि भाई फ्रक्टोज क्या है, एक मोनोसैचुरेट्स है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, C six H twelve O six होता है। कौन सा फंक्शनल ग्रुप होता है भाई, तो इसमें कीटोन होता है, ठीक है। कौन सा शुगर है, तो रिड्यूसिंग शुगर है, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया। अच्छा, उसके बाद ये कौन से सीरीज से बिलोंग करता है, यानी इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या है, इसका एल कॉन्फ़िगरेशन है कि इसका डी कॉन्फ़िगरेशन है, तो इसका जो है आपका डी कॉन्फ़िगरेशन है, ठीक है। इसका जो है कौन सा कॉन्फ़िगरेशन है, डी कॉन्फ़िगरेशन है, या आप इसको ऐसे बोल सकते हो कि ये डी सीरीज से बिलोंग करता है, ठीक है। अच्छा, अब ये सीरीज वाला जो कॉन्सेप्ट है, यानी कॉन्फ़िगरेशन वाला जो कॉन्सेप्ट है, हमने पिछले क्लासेस में, उससे पिछले क्लासेस में हमने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करा था, ठीक है। डी का मतलब क्या होता है, एल का मतलब क्या होता है, प्लस का मस-, मतलब क्या होता है, माइनस का मतलब क्या होता है, हमने पिछले वीडियोस में अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करा हुआ है, ठीक है। अच्छा, ये कौन सा कंपाउंड होता है आपका, ये लीवोरोटेटरी कंपाउंड होता है ना। ये जो होता है आपका लीवोरोटेटरी क्या होता है, कंपाउंड होता है। जबकि ग्लूकोज क्या था हमारा, ग्लूकोज जो था हमारा वो डेक्स्ट्रोरोटेटरी कंपाउंड था, ठीक है। ग्लूकोज क्या था हमारा, डेक्स्ट्रोरोटेटरी क्या चीज था, कंपाउंड था, ठीक है। अच्छा, उसके बाद देखा जाए इसका एग्जैक्ट लिख नाम क्या है, इसमें इसको लिखे जाए, लिखा जाए कैसे, तो इसको लिखने का एग्जैक्ट तरीका है, इसको हम लोग फ्रक्टोज ना लिख के इसको हम लोग लिखेंगे डी माइनस फ्रक्टोज, ठीक है। ये जो डी है आपका क्या इंडिकेट करता है, कॉन्फ़िगरेशन को इंडिकेट कर रहा है, है ना। डी जो है आपका क्या इंडिकेट कर रहा है, कॉन्फ़िगरेशन को क्या कर रहा है, इंडिकेट कर रहा है। और जो निगेटिव है आपको पता होगा किसको इंडिकेट कर रहा है, दैट इज लेबोरेटरी कंपाउंड है, ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक को क्या कर रहा है, इंडिकेट कर रहा है। तो फ्रक्टोज का जो एग्जैक्ट नाम है that is L, sorry, that is D minus fructose, ठीक है। ये सब सारी बातें हो गई। अच्छा, अब हम लोग क्या करें, थोड़ा सा अंतर, अंतर समझने की कोशिश करते हैं कि भाई अल्डिहाइड में और कीटोन में डिफरेंस क्या है, ठीक है। अगर आप देखो ध्यान से तो पहला डिफरेंस है दैट इज फंक्शनल ग्रुप का, इसमें कीटोन फंक्शनल ग्रुप होता है, जबकि उसमें क्या होता है, अल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप होता है। सबसे पहला डिफरेंस तो ये आ गया। आ रही बात समझ में। वो किस तरह कंपाउंड होता है, डेक्स्ट्रोरोटेटरी कंपाउंड होता है, जबकि ये कौन सा कंपाउंड होता है, लीवोरोटेटरी कंपाउंड होता है, ठीक है। दो बात समझ आ गई, ठीक है। ये दो जो है हमारा क्या है, डिफरेंस है, ठीक है। ये दो हमने डिफरेंस कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। क्या क्या पहला डिफरेंस क्या है कि भाई उसमें उसमें कौन सा ग्रुप है, यानी ग्लूकोज में जो है अल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है, फ्रक्टोज में कीटोन फंक्शनल ग्रुप है, वो डेक्स्ट्रोरोटेटरी कंपाउंड है, जबकि ये जो है आपका लीवोरोटेटरी कंपाउंड, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग क्या करते हैं, कुछ सिमिलरिटीज देखते हैं कि सिमिलरिटीज क्या है दोनों में। तो सिमिलरिटीज क्या है कि भाई दोनों मोनोसैचुरेट्स है, दोनों का फॉर्मूला सेम होता है, दोनों आपके रिड्यूसिंग शुगर है कि नहीं, दोनों क्या चाहिए आपके रिड्यूसिंग शुगर है, ठीक है। अच्छा, और क्या सिमिलरिटीज है, तो और सिमिलरिटीज क्या है अगर देखा जाए तो दोनों का सोर्स जो है, दोनों का जो सोर्स यानी दोनों का सोर्स एक ही है। यानी हमने बताया था जब हमने ग्लूकोज का क्लास लिया था उसमें हमने आपको एक्सप्लेन करा था कि भाई जो ग्लूकोज हुआ या फ्रक्टोज हुआ दोनों किससे बनते हैं, सुक्रोज से बनते हैं, है ना, दोनों किससे बनते हैं, सुक्रोज से बनते हैं। यानी जब भी हम लोग सुक्रोज का हाइड्रोलिसिस करेंगे, है ना, सुक्रोज क्या है, डाइसैचुरेट्स है, ठीक है। सुक्रोज जो है आपका ये कौन सा सैचुरेट्स है, ये डाइसैचुरेट्स है। तो जब भी हम लोग क्या करते हैं सुक्रोज को हाइड्रोलिसिस, जब भी सुक्रोज का हाइड्रोलिसिस करा जाता है, अच्छा किसके प्रेजेंस में हाइड्रोलिसिस करा जाता है, या तो HCl के प्रेजेंस में या तो H2SO4 के प्रेजेंस में, है ना। जब भी इसका हम लोग क्या करते हैं, सुक्रोज का हम लोग हाइड्रोलिसिस करते हैं किसके प्रेजेंस में, या तो HCl के प्रेजेंस में या तो H2SO4 के प्रेजेंस में हम लोग क्या करते हैं, डाइसैचुरेट्स का, दैट इज सुक्रोज की हम लोग बात कर रहे हैं। जब भी हम लोग क्या करते हैं हाइड्रोलिसिस करते हैं तो हमको क्या मिलता है, फ्रक्टोज मिलता है, ठीक है, और ग्लूकोज ही मिलता है। और हमने आपको बताया था कि जब भी हमको मिलेगा दोनों इक्वल अमाउंट में मिलता है, है ना, दोनों क्या होता है, इक्वल अमाउंट में मिलता है, ठीक है। ये सब तो बातें होगी बेसिक फ्रक्टोज के बारे में कि मोनोसैचुरेट्स होता है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, कौन सा फंक्शनल ग्रुप होता है, रिड्यूसिंग शुगर होता है कि नहीं, किस इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, तो वो होता है डी सीरीज से बिलोंग करती है, इसका डी कॉन्फ़िगरेशन होता है, और कौन सा कंपाउंड होता है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है कि लीवो रोटेटरी होता है, तो ये जो है हमारा लीवो रोटेटरी कंपाउंड होता है, ठीक है। सोर्स क्या है, तो भाई सिंपल सा सोर्स है, सुक्रोज को आप क्या कर दो, हाइड्रोलिसिस कर दो in the presence of HCl या H2SO4, तो आपको क्या मिल जाएगा, फ्रक्टोज मिल जाएगा, ठीक है। ये सब तो बातें हो गई। अब हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं, ठीक है।